हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, welcome to yet another video. तो आज हम लोग करने वाले हैं biotechnology and its application keynotes 2.0 से। ये की नोट्स आपको मेरे Telegram channel T dot M E slash anand mani zero zero one पे मिल जाएंगे। आप मुझे Instagram और मेरे वेबसाइट पे भी फॉलो कर सकते हैं फॉर अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। बहुत छोटा चैप्टर है, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने वाले सवाल भी नहीं है। सवाल आपके जहाँ जहाँ जाते हैं मैं आपको मार्क करके दे देता हूँ, ठीक है। तो क्या क्या काम होता है बायोटेक्नोलॉजी का? एग्रीकल्चर में यूज होता है, प्रोसेस फूड में होता है, बायो रेमिडेशन जैसे आपने पढ़ा था स्यूडोमोनास पोटीडा, वेस्ट ट्रीटमेंट और एनर्जी प्रोडक्शन में काम करता है। बाकी फार्मास्यूटिकल्स में भी काम आता है, डायग्नोस्टिक्स में भी काम आता है, ठीक है। तो biotechnology has three critical research areas. कौन कौन सा? Providing the best catalyst in form of improved organism, जो माइक्रोब हो सकता है, कोई एंजाइम हो सकता है, क्रिएटिंग ऑप्टिमल कंडीशन और down streaming process. Down streaming process जहां पे हम इसका प्यूरिफिकेशन करते हैं या उसको मार्केट में डालने से पहले उसकी टेस्टिंग करते हैं, ठीक है। एग्रीकल्चर में क्या क्या चीज़ होता है? तो तीन तरह के एग्रीकल्चरल ऑप्शंस थे ग्रीन रिवॉल्यूशन के टाइम पे। पहला एग्रोकेमिकल बेस जो सबसे ज़्यादा इंडिया में यूज होता था, पर अगेन इसके साइड इफेक्ट थे। दूसरा ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर था, इसमें क्या था कि प्रोडक्टिविटी कम होती थी बट जो प्रोडक्ट होता था काफ़ी प्योर होता था, काफ़ी अच्छा होता था, बट अगेन वो प्रोडक्टिविटी कम होने के कारण दिक्कत आ जाती थी। तो हमने इसका सॉल्यूशन निकाला कि हम genetic engineering based crop based agriculture ले आए, ठीक है। तो इसको हम लोग कहते हैं जीएमओ, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, या जीएम क्रॉप्स कह सकते हैं, या ट्रांसजीनिक ऑर्गेनिज्म कह सकते हैं। These are plant, bacteria, fungi and animals whose genes are altered by manipulation. तो हम मैनिपुलेट करके उस जीन को हटा देते हैं। क्या क्या एडवांटेज था जेनेटिक मॉडिफिकेशन का प्लांट में? It made crop to resistant to abiotic stress, pest resistant crop बनाया, केमिकल पेस्टिसाइड पे रेजिलियंस कम किया, पोस्ट हार्वेस्ट लॉस कम किया, एफिशिएंसी ऑफ मिनरल यूजेस बढ़ाया और न्यूट्रिशनल वैल्यू ऐड किया, जैसे विटामिन इनरिच्ड राइस, जिसको हम लोग गोल्डन राइस कहते हैं, जिसको हम लोग गोल्डन राइस कहते हैं, इस तरह की चीजें आने लगी। और दूसरा फार्मास्यूटिकल्स में भी हम दवाइयां बनाने के उसमें काम करने लगे, ठीक है। पेस्ट रेसिस्टेंट प्लांट्स क्या हुआ? Acts as biopesticide, reduces need for insecticide, जैसे बीटी कॉटन हो गया, बीटी कॉर्न हो गया, राइस, टोमेटो, पोटैटो, सोयाबीन, ठीक है। मेडिसिन में दो नाम याद करो जो आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ। पहला हिरुडीन, एंटीकोएगुलेंट होता है, ये ऑब्टेन होता है ब्रासिका नेपस, ठीक है, तो यहां से हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। दूसरा आपका फ्लेवर सेवर टोमेटो का ब्रीड है, ठीक है, इसमें पॉलीगैलेक्टोनोज नहीं होता, ठीक है, तो उससे क्या होता है कि डिग्रेडेशन ऑफ पेक्टिन नहीं होता, डिग्रेडेशन ऑफ पेक्टिन नहीं होता तो टमाटर ज़्यादा दिन तक कड़ा रहता है या फ्रेश रहता है, एटलीस्ट फ्रेश दिखता है। ठीक है, चलिए बीटी कॉटन की बात करें, BT cotton is developed from Bacillus thuringiensis. It kills insects, coleopterans, lepidopterans and dipterans. तो लेपिडोप्टेरेंस में आ गया tobacco budworm, army worm, dipterans में आ गया फ्लाइज एंड मॉस्किटो। ठीक है, Bacillus thuringiensis forms an insecticidal toxin जिसको बीटी टॉक्सिन कहते हैं। ये इनएक्टिव टॉक्सिन होता है या प्रोटॉक्सिन होता है। जब ये इंसेक्ट के गट में जाता है तो due to alkaline pH of the gut, ठीक है, alkaline pH of the gut, ये एक्टिव हो जाता है और ये मिड गट के साथ बाइंड कर जाता है, जिससे इंसेक्ट का डेथ हो जाता है फटके। ठीक है, Bacillus thuringiensis genes were isolated from Bacillus thuringiensis and उसको इनकॉर्पोरेट किया हमने क्रॉप प्लांट में, तो इसको हम बीटी क्रॉप कहते हैं। ठीक है, BT stands for Bacillus thuringiensis. Most of the BT toxin are insect specific, जैसे क्राई जीन यूज करते हैं तो cry one A C, cry two A B cotton boll worm and cry one A B corn borer. Please याद रखिएगा, cry one A B corn borer, one A C और two A B cotton boll worm. इस पे बहुत बार सवाल आया हुआ है। ये इंसेक्टाइडल रेजिस्टेंट वैरायटी हुआ प्लांट का। ठीक है, जीन जो है उसको क्राई जीन कहते हैं। क्या प्रोड्यूस करता है? क्राई प्रोटीन प्रोड्यूस करता है, which is an insecticidal toxin. ठीक है, दूसरा आते हैं nematode resistance in tobacco plant. तो एक नेमेटोड है जिसका नाम है माइलोडिजाइन इनकॉग्निशिया, जो टोबैको प्लांट के रूट पे इफेक्ट करता है, जिसके कारण टोबैको की प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है। तो क्या किया गया, हमने आरएनए इंटरफेरेंस का टेक्नोलॉजी यूज किया। ठीक है, कैसे? RNA interference is a cellular defence method in all eukaryote organism. क्या करता है? Prevents translation of specific RNA by providing a complementary double standard RNA molecule. क्या देते हैं हम? Complementary double standard RNA molecule बनाते हैं, जिससे साइलेंसिंग ऑफ आरएनए होता है और जिससे प्रोटीन सिंथेसिस नहीं हो पाता। तो कैसे हो सकता है ये, कैसे ला सकते हैं ये? तो the source of this complementary RNA could be an infection by RNA virus, या मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट ले सकते हैं ट्रांसपोजॉन, जो आरएनए इंटरमीडिएट पे रेप्लिकेट कर ले। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस जिसका टीआई प्लाज्मिड होता है, ठीक है, उससे हम नेमेटोड स्पेसिफिक जीन डाल देते हैं होस्ट में। ठीक है, अब ये दोनों सेंस और एंटी सेंस आरएनए प्रोड्यूस करेगा, दोनों आरएनए आपस में कॉम्प्लीमेंट्री होता है, तो ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए बनाता है, जिससे आरएनए इंटरफेरेंस होता है और जिससे बेचारा प्रोटीन सिंथेसिस नहीं कर पाता। प्रोटीन सिंथेसिस नहीं कर पाएगा तो ये मर जाएगा।
मेडिसिन में क्या क्या है, तो the recombinant DNA technology helps in mass production of safe and more effective therapeutic drugs, ठीक है। The products from non human sources induce unwanted immunological response, तो इसलिए दिक्कत आता था, ठीक है। एट प्रेजेंट 30 रिकॉम्बिनेंट थेरापेटिक्स और 12 अभी इंडिया में मार्केट हो रहे हैं। सबसे पहले आते हैं इसमें जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन। तो सर एडवर्ड शार्पी थे एक साइंटिस्ट जिन्होंने बोला भैया कि आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस से इंसुलिन प्रोड्यूस होता है बीटा सेल से, ठीक है। इंसुलिन डिफिशियंसी से डायबिटीज होता है, ठीक है। तो हम क्या करते थे, इंसुलिन निकालते थे पैनक्रियाज ऑफ एनिमल से, कैटल और पिग से, एंड उसको हम डालते थे। बैंटिंग एंड बेस्ट डॉग के पैनक्रियाज से इंसुलिन निकाले थे और उसको डालते थे। बट अगेन इससे क्या होता था, एलर्जी डेवलप कर जाता था फॉरेन बॉडी के रिस्पॉन्स में, तो दिक्कत होती थी, ठीक है। अब हम एक कंपनी है जिसका नाम है एली लिली, 1983 में इसने इंसुलिन निकालना स्टार्ट किया। तो क्या देखा हमने, दो तरह का इंसुलिन हमने देखा था। हमने देखा था प्रो इंसुलिन। प्रो इंसुलिन में क्या होता है, A B plus C peptide होता है। सी पेप्टाइड हटा के मैच्योर इंसुलिन बनता था जिसमें ए और बी पेप्टाइड था। एली लिली ने क्या किया, चेन ए और बी को अलग अलग बनाया और उसमें डाइसल्फाइड बॉन्ड से दोनों को जोड़ दिया और मैच्योर इंसुलिन बना लिया। इससे आपको इंसुलिन मिल गया। तो तब भी तुम इंसुलिन देखोगे, इंसुलिन तुमको ऐसे आइस बॉक्स में मिलता है क्योंकि हाई टेम्परेचर पे डाइसल्फाइड बॉन्ड टूट जाएगा और इंसुलिन का जो बॉन्ड है वो खत्म हो जाएगा, ठीक। अगला आते हैं जीन थेरेपी। तो क्या, it is a method to correct a gene defect in a child और एम्ब्रियो, ठीक है। कैसे करते हैं, तो here genes are inserted into the person cells to treat a hereditary disease that compensate for a non functional gene. पहला किए थे हम 4 साल के बच्चे के लिए, किसका, एडिनोसिन डीएमाइनेस। बीमारी कौन सा है, सिड, स्किड सॉरी, ठीक है, severe combined immuno deficiency disorder, ठीक है। अच्छा, कैसे कैसे क्योर कर सकते हैं इसको, बोन मैरो ट्रांसप्लांट या एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी से, ठीक है। बट दोनों अप्रोच कंप्लीटली क्यूरेबल नहीं है। तो हम क्या करते हैं, लिम्फोसाइट्स को ग्रो करते हैं, उसमें फंक्शनल एडीए डालते हैं और फिर इस लिम्फोसाइट को बॉडी में डाल देते हैं। बट अगेन ये भी परमानेंट क्योर नहीं है क्योंकि लिम्फोसाइट्स मैच्योर मतलब इमोर्टल नहीं होते। तो क्या करते हैं, एडीए जीन को अगर हम मैरो सेल में डाल दें एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में, तो ये परमानेंट क्योर हो सकता है। तो हर बार पूछेगा permanent cure, bone marrow transplant is not a permanent cure, ये ध्यान रखना, ठीक है। मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस की बात करोगे, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में आपको क्या क्या दिख रहा है, early diagnosis using conventional method पहले जो करते थे उससे बहुत दिक्कत होता था, मतलब बहुत जल्दी हम डायग्नोसिस नहीं कर पा रहे। तो हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी यूज करने लगे, पीसीआर से डायग्नोस करते हैं, एलाइजा से डायग्नोस करते हैं। एलाइजा में वेस्टर्न ब्लॉटिंग टेक्निक यूज करेंगे, पीसीआर में सदर्न ब्लॉटिंग टेक्निक यूज करते हैं, तो presence of a pathogen is normally suspected by its own symptoms, ठीक है। However, very low concentration of bacteria and virus can be detected by amplification of their nucleic acid by PCR. इन सब में हम प्रोब यूज करते हैं, इन सब में हम प्रोब यूज करते हैं which is a radioactively labelled material. तो जहां पे अगर प्रोब जुट गया तो हमको पता चल जाएगा कि यहाँ पे वो पैथोजन था, अगर प्रोब नहीं जुटा तो हमको पता रहेगा कि यहाँ पे वो पैथोजन नहीं था, ठीक है। तो यूज ऑफ पीसीआर क्या क्या है? Detect HIV, gene mutation detect कर सकते हैं और दूसरे जेनेटिक डिसऑर्डर हम डिटेक्ट कर सकते हैं। क्या यूज करते हैं? सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए और RNA tag with radioactive molecule, इसको हम प्रोब कहते हैं। तो इसको हम हाइब्रिडाइज करते हैं तो हमको पता चल जाता है कि क्या जीन में म्यूटेशन था या कोई डिजीज है या नहीं है, ठीक है। एलाइजा तुम्हारा एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट ऐसे, ये एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन पे काम करता है, तो हम उसका एंटीजन देखते हैं। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हम वेस्टर्न ब्लॉटिंग टेक्निक यूज करते हैं, यहाँ पे हम वेस्टर्न ब्लॉटिंग टेक्निक यूज करते हैं, ठीक है। ट्रांसजेनिक एनिमल्स की बात करोगे, एनिमल जिसमें मेरा जीन ऑफ इंटरेस्ट हमने डाला है, तो ट्रांसजेनिक रैट, रैबिट, पिग्स होते हैं। 95% सारे ट्रांसजेनिक एनिमल के माइस हैं। क्या ट्रांसजेनिक एनिमल का फायदा है कि हम अलग-अलग चीज़ पढ़ सकते हैं, रेगुलेशन ऑफ जीन पढ़ सकते हैं, डिजीज पढ़ सकते हैं, कैसे डिजीज काम करता है, ठीक है। उसके बाद हम देख सकते हैं कि जैसे human protein alpha one trypsinogen use to treat emphysema, ये डिटेक्ट किया था। फिर उसके बाद पहला ट्रांसजेनिक का था that was रोजी, जो लैक्टैल्ब्यूमिन मतलब प्रोटीन रिच मिल्क देती थी, इसमें 2.4 ग्राम प्रोटीन था। दूसरा वैक्सीन, वैक्सीन सेफ्टी के लिए हम यूज करते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल, केमिकल सेफ्टी के लिए हम यूज करते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल पता करने के लिए, ठीक है। तो कैसे कैसे यूज कर रहे हैं, study the function of a gene, to study regulation of gene. फिर हम रोजी यूज कर रहे थे, ट्रांसजेनिक का प्रोटीन इनरिच मिल्क देती थी। फिर ह्यूमन प्रोटीन अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन तुम्हारा ट्रीटमेंट ऑफ एम्फाइसेमा के लिए होता था, ठीक है। वैक्सीन टेस्टिंग के लिए हम ये करते थे और केमिकल टेस्टिंग के लिए भी हम यू ट्रांसजेनिक एनिमल यूज करते थे, ठीक है। अब आते हैं एथिकल इश्यूज पे। भाई आप सब में तो नहीं डाल सकते जीन म्यूटेशन, है ना, हो सकता है उसके एनवायरनमेंट पे हार्मफुल इफेक्ट हो, तो उसके अप्रूवल के लिए एक है GEAC, genetic engineering approval company, जो डिसीजन लेती है for validity of GM research and safety of GM organism for public services, ठीक है, ठीक। अच्छा, दूसरा आता है बायो पायरेसी की बात करते हैं। बायो पायरेसी क्या हो गया? Use of bio resources by multinational companies without proper authorization, ठीक है, तो इसको हम बायो पायरेसी कहते हैं। ये देखा गया था आपका basmati rice, herbal medicine, turmeric, neem वगैरह के लिए क्या था। India has 27 variety of basmati rice. 1997 में एक अमेरिकन कंपनी आई, उसने एक हमारे बासमती राइस को सेमी ड्वार्फ वैरायटी के साथ क्रॉस करके एक नया वैरायटी ऑफ बासमती राइस के नाम पे पेटेंट करा लिया, ठीक है, which is actually derive from Indian farmer variety. तो ये बायो पायरेसी है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, बायो पेटेंट आया। बायो पेटेंट क्या कि भाई आपको, आपको अगर मतलब आपने कुछ रिसर्च किया है तो आपको वो पेटेंट चाहिए, तो वो पेटेंट कैसे मिलेगा, वो पेटेंट आप इंडियन पेटेंट ऑफिस या वहाँ पे जाके रजिस्टर करा सकते हो और उसके सारे राइट्स आपके पास होंगे, ठीक है। बायोपायरेसी को काउंटर करने के लिए इंडियन पार्लियामेंट ने एक बिल क्लियर किया है, सेकंड अमेंडमेंट, जो इस तरह के पेटेंट के प्रॉब्लम को डील करती है और जो पेटेंट हमारा है उसको लाने की कोशिश करती है। तो बायोपायरेसी इंपॉर्टेंट है, बायो पेटेंट इंपॉर्टेंट है और आपका एथिकल इशू में जीईएसी इंपॉर्टेंट है। हमारा ये वाला भी चैप्टर खत्म हो गया। पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल T dot M E slash anand mani zero zero one पे मिलेगा। ये छोटा चैप्टर था, इस पे सवाल वही इंसुलिन पे आता है, बीटी कॉटन पे आता है, आरएनए इंटरफेरेंस पे आता है, बायोपायरेसी पे आता है, जीईएसी वाले पोर्शन से आता है। I hope you like the video. Video पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। I see you in class, take care, bye bye and have a great day.